नमस्कार साथियों, समसामयिक मुद्दों से संबंधित दैनिक प्रश्नावली के साथ मैं अमित आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। आज है 17 जनवरी 2020 और आज हम देखेंगे कि हमारे पास 10 प्रश्न कौन से हैं जिनको मैं लेके आया हूं। तो चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं कि आज हम किन मुद्दों पर बात करने वाले हैं, यानी कि हमारे प्रश्न किन मुद्दों पर आधारित होंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पहले प्रश्न में सक्षम अभियान के बारे में। दूसरे प्रश्न में हम बात करेंगे नियॉन के बारे में, जानेंगे कि नियॉन क्या है और इसको किसने डेवलप किया है। बात करेंगे तीसरे प्रश्न में आईसीसी द्वारा घोषित वनडे और टेस्ट क्रिकेट में टीम के कप्तान पर। चौथे प्रश्न में हम बात करेंगे टिड्डी हमले पर, यानी कि टिड्डियों ने कहीं एक हमला किया है जिससे कि काफी सारी मात्रा में फसल को नुकसान पहुंचा है। पांचवें प्रश्न में हम बात करेंगे संवैधानिक सुधारों की घोषणा पर किस देश के प्रधानमंत्री और कैबिनेट सहित इस्तीफा दे दिया गया। छठे प्रश्न में हम बात करेंगे माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विंडोज के किस वर्जन का सपोर्ट बंद किया गया है। सातवां प्रश्न आधारित होगा अमेजन का भारत में छोटे तथा बड़े उद्योगों के डिजिटलीकरण के निवेश पर। वहीं आठवें प्रश्न में हम बात करेंगे रोजगार संघी ऐप की। नवां प्रश्न आधारित होगा उपकरण ट्रू not पर, जानेंगे कि उपकरण ट्रू not है क्या और क्यों इसे इस्तेमाल किया जाता है। हमारा दसवां प्रश्न आधारित होगा आर्थिक फोरम 2020 की वैश्विक जोखिम रिपोर्ट पर। तो बढ़ते हैं आगे और सबसे पहले देखते हैं आज के पहले प्रश्न को जो आधारित है सक्षम अभियान पर। हाल ही में सक्षम अभियान की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा की गई? हमारे पास ऑप्शन है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय और इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही उत्तर होगा वो होगा पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय। इसके द्वारा जो है ये सक्षम अभियान की शुरुआत की गई है। सक्षम अभियान की शुरुआत पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अधीन पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान पीसीआरए यानी कि पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन द्वारा की गई है। इस अभियान के द्वारा पॉल्यूशन का सॉल्यूशन का संदेश दिया जाएगा, जिसका उद्देश्य की बात करें कि क्या होगा तो स्वास्थ्य तथा पर्यावरण सुरक्षा की दृष्टि से पेट्रोलियम उत्पादों के समुचित उपयोग के लिए लोगों को जागरूक करना ही इसका प्रमुख उद्देश्य होगा। पीसीआरए ने एनसीईआरटी के साथ मिलकर ईंधन संरक्षण की थीम पर एक कॉमिक बुक भी तैयार की है। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ एक गैर लाभकारी संगठन है जिसका पंजीकरण केंद्रीय पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अधीन किया गया है।
बात करें यहाँ के जो कैबिनेट मंत्री हैं किस चीज के, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के, तो वो हैं धर्मेंद्र प्रधान। बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की तरफ। हाल ही में चर्चा में रहा नियॉन क्या है? एक एंटीवायरस, वायरस या कृत्रिम मानव या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है नियॉन वो एक कृत्रिम मानव है। बढ़ते हैं आगे और जानते हैं इसके विषय में। तो नियॉन जो है वो सैमसंग के स्टार लैब्स द्वारा विकसित जो है एक कृत्रिम मानव है। ये वास्तविक मनुष्यों की तरह दिखते हैं और व्यवहार करते हैं। नियॉन शब्द की उत्पत्ति की बात करें कि कहां से हुई, तो नियो यानी कि नए, ह्यूमन का लास्ट में जो एन है ये यहां से एन उठाया गया है और इसको नियो और एन को मिलाकर नियॉन की उत्पत्ति हुई है। यह नियमित बाइट्स या कमर्शियल एआई जैसे कि गूगल असिस्टेंट और अमेजन एलेक्सा के समान नहीं है, जो यूजर्स के लिए मौसम का अपडेट या म्यूजिक प्ले करते हैं। नियॉन एक अलग तरह की टेक्नोलॉजी है और कोर आर थ्री प्लेटफॉर्म पर यह चलता है, जहां आर थ्री का अर्थ है रियलिटी, रियल टाइम और रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये जिम्मेदारी से अपना काम करते हैं और इनकी जो रूप रंग है वो बिल्कुल इधर देखिए चित्र दिए हुए हैं, बिल्कुल ह्यूमन से मिलते जुलते हैं और ये ह्यूमन की तरह संवेदनाओं को भी डील करते हैं। तीसरा प्रश्न है हमारा, हाल ही में आईसीसी द्वारा घोषित वनडे और टेस्ट क्रिकेट टीम के कप्तान कौन हैं? यहां पर महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो इस टीम के कप्तान हैं वो हैं विराट कोहली। बढ़ते हैं आगे और जानते हैं इससे जुड़ी हुई कुछ बातें। तो आईसीसी टीम द्वारा घोषित वनडे के टेस्ट क्रिकेट टीम के कप्तान जो हैं वे विराट कोहली बनाए गए हैं। विराट कोहली को ICC spirit of cricket award से भी सम्मानित किया गया है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, किस राज्य में बड़े टिड्डी हमले में हजारों एकड़ की फसल नष्ट हो गई है? हमारे पास ऑप्शन है मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और इनमें से कोई नहीं। तो यह नष्ट हुई है फसल टिड्डी हमले के द्वारा राजस्थान में। तो राजस्थान में अभी तक का ये जो है टिड्डियों का सबसे बड़ा हमला है। राजस्थान में हजारों एकड़ की फसल जो है इससे प्रभावित हुई है। अब तक राजस्थान के लगभग तीन दशमलव छह शून्य लाख हेक्टेयर क्षेत्र में टिड्डियों ने इसे प्रभावित किया है, जो कि पिछले 60 वर्षों का अब तक का सबसे बड़ा हमला माना जा रहा है। इसमें खरीफ और रबी की फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है। बढ़ते हैं अपने पांचवें प्रश्न की तरफ। पांचवां प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक सुधारों की घोषणा किए जाने पर प्रधानमंत्री ने कैबिनेट सहित इस्तीफा दे दिया। हमारे पास ऑप्शन है रूस, फ्रांस, जर्मनी और इनमें से कोई नहीं। तो यह दिया है रूस के प्रधानमंत्री ने अपनी पूरी कैबिनेट के सहित इस्तीफा। तो रूस के राष्ट्रपति जो हैं वो संवैधानिक सुधारों की घोषणा किए हैं जिन पर जिस पर प्रधान वहां के प्रधानमंत्री ने कैबिनेट सहित इस्तीफा दे दिया है। रूस के प्रधानमंत्री दिमित्री मेदवेदेव ने अपने मंत्रिमंडल सहित 15 जनवरी 2020 को अपने पद से इस्तीफा दे दिया। राष्ट्रपति पुतिन ने रूस के कर सेवा प्रमुख मिखाइल मिशुस्तिन को प्रधानमंत्री पद के लिए प्रस्तावित किया है। नए संवैधानिक संशोधन के मुताबिक संसद प्रधानमंत्री तथा कैबिनेट के सदस्यों को नामित कर सकते हैं। वर्तमान में प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्रियों को नियुक्त करने की शक्ति रूस के राष्ट्रपति के पास है। दिमित्री को राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का उप प्रमुख नियुक्त किया जाएगा। व्लादिमीर पुतिन जो हैं वो राष्ट्रपति हैं और राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के प्रमुख भी हैं। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपना छठा प्रश्न। हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विंडोज के किस वर्जन का सपोर्ट बंद कर दिया गया? हमारे पास ऑप्शन है विंडोज 7, विंडोज 8, विंडोज 10 और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर विंडोज 7 के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने अपना सपोर्ट जो है वो बंद कर दिया है। माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विंडोज के वर्जन 7 जो है इसका सपोर्ट जो है वो बंद कर दिया गया है। माइक्रोसॉफ्ट द्वारा आधिकारिक रूप से इसे बंद करने के बाद अब इसको उपयोग करने वाले लोगों को किसी भी प्रकार का सॉफ्टवेयर एवं सिक्योरिटी अपडेट नहीं मिलेगा एवं सिस्टम के क्रैश हो जाने की स्थिति में यूजर को टेक्निकल सपोर्ट भी माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से नहीं दिया जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अमेजन भारत में छोटे तथा बड़े उद्योगों के डिजिटलीकरण के लिए कितना निवेश करेगी? हमारे पास ऑप्शन है एक अरब डॉलर, दो अरब डॉलर, तीन अरब डॉलर और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर अमेजन निवेश करने वाली है जो इन छोटे और बड़े उद्योगों के डिजिटलीकरण के लिए, वो है एक अरब रुपए। अमेजन भारत में छोटे तथा बड़े उद्योगों के डिजिटलीकरण के लिए एक अरब डॉलर का निवेश करेगी। अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस ने यह घोषणा की कि 2025 तक अमेजन इंडिया 10 अरब डॉलर मूल्य के मेक इन इंडिया उत्पादों का निर्यात भी करेगा। अमेजन विश्व की सबसे बड़ी ई कॉमर्स इकाइयों में से एक है। अमेजन के संस्थापना की बात करें तो जेफ बेजोस ने 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को इसकी स्थापना की थी। शुरू में यह केवल एक ऑनलाइन बुक स्टोर था, बाद में अमेजन पर विभिन्न प्रकार की वस्तुएं बेची जाने लगीं। अमेजन के उत्पादों में शामिल हैं Amazon Echo, Amazon Fire, Amazon Fire TV, Amazon Fire operating system और अमेजन किंडल। अमेजन की सेवाएं जो हैं Amazon dot com, Amazon Alexa, Amazon app store, Amazon music, Amazon Prime, Amazon Prime videos, Amazon web services इत्यादि हैं।
बढ़ते हैं अपने आठवें प्रश्न की तरफ। किस राज्य सरकार ने कुशल एवं प्रशिक्षित उम्मीदवारों को नौकरी खोजने में मदद करने के उद्देश्य से रोजगार संगी ऐप लॉन्च किया है? हमारे पास ऑप्शन है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान और इनमें से कोई नहीं। तो ये ऐप लॉन्च किया गया है छत्तीसगढ़ द्वारा। छत्तीसगढ़ ने कुशल एवं प्रशिक्षित उम्मीदवारों को नौकरी खोजने में मदद करने के लिए उद्देश्य से रोजगार संगी ऐप का लॉन्च किया है। इस ऐप को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की मदद से विकसित किया गया है। बढ़ते हैं अपने नवें प्रश्न की तरफ। नवां प्रश्न है हमारा, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने तपेदिक के निदान हेतु किस देश के स्वदेशी उपकरण ट्रू नॉट को सार्वजनिक करने की स्वीकृति दी है? हमारे पास ऑप्शन है अमेरिका, चीन, भारत और इनमें से कोई नहीं। तो यह स्वीकृति दी है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत को। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने तपेदिक के निदान हेतु भारत के स्वदेशी उपकरण ट्रू not को सार्वजनिक करने की स्वीकृति दे दी है। यह एक घंटे में टीबी की जांच कर सकता है और साथ ही रिकैम्पिसिन के उपचार के प्रति प्रतिरोध की भी जांच कर सकता है। रिकैम्पिसिन एक एंटीबायोटिक है। इसका उपयोग जो है कई प्रकार के जीवाणुओं, जिनमें कि तपेदिक भी शामिल है, का इलाज करने के लिए किया जाता है। इस उपकरण को गोवा के Mol bio diagnostics private limited company द्वारा विकसित किया गया है। बढ़ते हैं अपने इस सेगमेंट के अंतिम और दसवें प्रश्न की तरफ। विश्व आर्थिक फोरम की 2020 की वैश्विक जोखिम रिपोर्ट में कितने सबसे बड़े वैश्विक जोखिम शामिल किए गए हैं? हमारे पास ऑप्शन है पांच, चार, छह और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो जोखिम शामिल किए गए हैं वो पांच जोखिम शामिल किए गए हैं। विश्व आर्थिक फोरम 2020 की वैश्विक जोखिम रिपोर्ट में पांच सबसे बड़े वैश्विक जोखिम शामिल किए गए हैं। जलवायु से संबंधित जोखिमों में भू राजनीतिक अस्थिरता, मुद्रा स्फीति जनित मंदी बढ़ने के कारण जन आंदोलन एवं विरोध प्रदर्शन, जैव विविधता के नुकसान, स्वास्थ्य प्रणाली पर सामाजिक जनसांख्यिकी, पर्यावरण तथा प्रौद्योगिकी दबाव शामिल हैं। तो ये थे आज के हमारे इस सेगमेंट के 10 प्रश्न। मिलते हैं कल नए 10 प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।